गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं रजत कुमार एजुकेशन सर्विस में आप लोगों का स्वागत करता हूं। हम बात कर रहे थे नॉन ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन में फाइनल अकाउंट किस तरह से तैयार किया जाता है। चलो देखते हैं फाइनल अकाउंट किस तरह से तैयार किया जाएगा। आप लोग देख पा रहे हो question number ninth. Question number ninth में आप लोगों को बोल रहा है from the following prepare income and expenditure account for the year ended thirty first March two thousand nine and balance sheet as on that date. आप लोगों के पास फाइनेंशियल ईयर में, फाइनेंशियल ईयर के एंड जो इसमें दिया गया है वो thirty first March two thousand nine दिया गया है। तो आप लोगों के पास रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट दिया गया है, आप लोग देख पा रहे हो। रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट में रिसिप्ट दी गई है, पेमेंट दी गई है। आप लोगों को बोला गया है बैलेंस शीट भी तैयार करने को, क्योंकि फाइनल अकाउंट है, final account balance sheet proper तैयार की जाएगी। तो यहाँ पे बैलेंस शीट में मेरे पास आप लोग देख पा रहे हो, मेरे पास रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट में कहीं भी कैपिटल फंड नहीं दिया गया है। इसका मतलब ये हुआ कि आप लोगों को कैपिटल फंड निकालना पड़ेगा। तो कैपिटल फंड निकालने के लिए आपको opening balance sorry opening balance sheet तैयार करनी पड़ेगी। तो ओपनिंग बैलेंस शीट किस तरह से तैयार की जाती है तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ किस तरह से ओपनिंग बैलेंस शीट तैयार की जाएगी। तो आप लोग देख पा रहे हो मैंने यहाँ पे तैयार करके रखी हुई है। तो आप लोग देख पा रहे हो क्वेश्चन नंबर नाइन्थ मैंने यहाँ पे किया हुआ है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में जो भी आप लोगों के पास लाइबिलिटी साइड दी गई है, असेट साइड दी गई है, जितनी भी असेट्स होगी वो असेट साइड आएगी ओपनिंग, जितनी भी लाइबिलिटी होगी लाइबिलिटी साइड आएगी ओपनिंग। तो आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो ओपनिंग में हमारे पास बैलेंस दिया गया है कैश का। तो कैश का बैलेंस दिया गया है four fifty five, four hundred fifty five, bank का बैलेंस दिया गया है फिफ्टी फाइव। तो मैंने भी बिल्कुल सेम वैसा ही किया है, cash in hand four fifty five, cash at bank fifty five, आप लोग देख पा रहे हो। इसके बाद अगर आप लोग ध्यान दें तो इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट दिया गया है, जिसमें इन्वेस्टमेंट की कॉस्ट दी गई है थर्टी थाउजेंड, मतलब इन्वेस्टमेंट भी असेट्स होती है और असेट्स मतलब इन्वेस्टमेंट का जो बैलेंस दिया गया था वो थर्टी थाउजेंड था, तो ये मैंने इसमें शो कर दिया। इसके बाद आप लोग देख पा रहे हो सेल ऑफ फर्नीचर, मतलब फर्नीचर को सेल किया जिसकी बुक वैल्यू थी थ्री हंड्रेड ट्वेंटी। तो फर्नीचर भी यहाँ पे ओपनिंग में आ रहा है क्योंकि इसको सेल किया जा चुका है। तो आप लोग देख पा रहे हो, तो मैंने यहाँ पे फर्नीचर की वैल्यू दे दी थ्री ट्वेंटी, क्योंकि आप ओपनिंग बैलेंस शीट बना रहे हो तो ओपनिंग में thirty first April two thousand eight की बैलेंस शीट आएगी। तो थर्टी फर्स्ट अप्रैल two thousand eight तक अभी इसको सेल नहीं किया गया था। इसके बाद आपके पास आप लोग देख पा रहे हो हम टू थाउजेंड एट का भी कर रहे हैं। तो टू थाउजेंड एट में आप लोगों के पास आप लोग देख पा रहे हो सब्सक्रिप्शन, सब्सक्रिप्शन दिया गया है टू थाउजेंड एट में वन हंड्रेड ट्वेंटी, मतलब आप लोगों के पास सब्सक्रिप्शन दी गई है आउटस्टैंडिंग, आप लोग देख पा रहे हो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन वन हंड्रेड ट्वेंटी। तो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन आप लोगों की असेट्स होगी क्योंकि 2008 में दी गई है, तो मैंने असेट साइड में आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन 120 ले ली। उसी तरह से आप लोगों के पास दिया गया है रेंट, आप लोग देख पा रहे हो 2008 का हम बना रहे हैं, तो लाइबिलिटी है क्योंकि 2008 में दिया गया है फिफ्टी, तो आउटस्टैंडिंग रेंट लाइबिलिटी रहेगी, तो लाइबिलिटी साइड में मैंने इसको ले लिया आउटस्टैंडिंग रेंट रुपीज़ फिफ्टी। तो इनकी बैलेंसिंग की तो आप लोगों के पास कैपिटल फंड आ गया तीस हज़ार नौ सौ, आप लोग देख पा रहे हो। इसके बाद बात करते हैं ओपनिंग बैलेंस शीट आप लोग की बन गई। अब हम करेंगे इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, क्योंकि जब इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट आप लोग बनाओगे तो आपके पास सरप्लस या डिफिसिट आएगा, तो सरप्लस या डिफिसिट जब आएगा तो आप लोग फिर इसकी प्रॉपर बैलेंस शीट तैयार कर सकते हो। तो अभी बात कर रहे हैं हम इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट की। तो इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में साल के जितने भी फाइनेंशियल ईयर के जितने भी इनकम होंगे, फाइनेंशियल ईयर के जितने भी एक्सपेंस होंगे, वो सारे इसमें इंक्लूड किए जाएंगे। तो आप लोग देख पा रहे हैं। तो मैं यहाँ पे शुरुआत करता हूँ रिसिप्ट साइड से। तो रिसिप्ट साइड में आप लोगों के पास सबसे पहले सब्सक्रिप्शन दी गई है 2009 के हम लेंगे 2830, आप लोग देख पा रहे हो। मैंने यहाँ पे इनकम साइड में सब्सक्रिप्शन 2830 ली क्योंकि 2009 की यहाँ पे दी गई है। इसके बाद जितनी भी रिसिप्ट होगी वो सारी की सारी इनकम साइड में आएगी, आप लोग देख पा रहे हो। बैंक इंटरेस्ट रुपीज़ टेन है, तो मैंने यहाँ पे रिसिप्ट साइड में सॉरी इनकम साइड में ले लिया है। देखो देखिए बैंक इंटरेस्ट मैंने यहाँ पे लिया गया है। इसके अलावा interest on investment rupees fifteen hundred है, आप लोग देख पा रहे हो interest on investment rupees fifteen hundred है, मैंने ले लिया, यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं पेमेंट साइड की। तो पेमेंट साइड में जितनी भी पेमेंट होगी, जैसे सैलरी है, सैलरी थर्टी सिक्स हंड्रेड मैंने ले लिया, रेंट जो है टू टू थाउजेंड नाइन का सिक्स हंड्रेड मैंने ले लिया, इसके अलावा स्टेशनरी मैंने ले ली, पोस्टेज मैंने ले ली, इसके अलावा बाईसाइकिल है, बाईसाइकिल तो असेट्स है ये नहीं आएगी, गवर्नमेंट बॉन्ड है ये भी असेट्स है ये नहीं आएगी। इसके अलावा बैलेंस दिया गया है, कैरी डाउन क्लोजिंग बैलेंस दिया गया है कैश का और बैंक का, ये भी असेट्स है ये भी नहीं आएगा। तो आप लोग देख पा रहे हो जो भी पेमेंट है एक्सपेंडिचर है मैंने एक्सपेंडिचर में ले लिया, देखो सैलरी मैंने ले ली, रेंट मैंने ले लिया, स्टेशनरी मैंने ले ली, पोस्टेज मैंने ले ली। इसके अलावा आप लोगों के पास एक और दिया गया है सेल ऑफ फर्नीचर, जिसकी बुक वैल्यू जो है 320 है और जिसको बेच दिया दो सौ पचास रुपये में। तो आपको दिख रहा है बुक वैल्यू 320 है और बेच दिया 250 में, मतलब लॉस हुआ। तो loss on sale of furniture यहाँ पे आया, तो लॉस हो रहा था, लॉस हो रहा है तो इसको एक्सपेंडिचर साइड में मैंने ले लिया, loss on sale of furniture rupees seventy. तो इसमें भी मैंने बैलेंसिंग की, तो इनकम साइड से, सॉरी एक्सपेंस का बैलेंस जो है बड़ा है, तो एक्सपेंस से इनकम को लेस किया तो आपके पास डिफिसिट आ गया। देखिए आप लोग 125 आपके पास डिफिसिट आ गया, लॉस आ गया।
तो इसके बाद बैलेंस शीट हम तैयार करेंगे। तो बैलेंस शीट तैयार करने के लिए आप लोग के पास सबसे पहले कैपिटल फंड चाहिए, जो हमने निकाल दिया था, आप लोग देख पा रहे हो। तो कैपिटल फंड हमने निकाल दिया था, तो तीस हज़ार नौ सौ हमारे पास कैपिटल फंड आया था। इसके अलावा आप लोग देख रहे हो कि डिफिसिट आया है तो उसको लेस कर देते हैं कैपिटल फंड से, अगर सरप्लस आया होता तो उसको ऐड कर देते हैं कैपिटल फंड में। तो अभी तो डिफिसिट आया है तो हमने क्या कर दिया, लेस कर दिया कैपिटल फंड से। तो कैपिटल फंड हमारे पास टोटल आ गया तीस हज़ार सात सौ पचहत्तर, मतलब thirty thousand seven hundred seventy five. इसके अलावा हमारे पास सब्सक्रिप्शन दी गई है, सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस, आप लोग देख पा रहे हो, subscription received in advance rupees two hundred two thousand ten की दी गई है। तो जब सब्सक्रिप्शन टू थाउजेंड टेन की दी गई हो तो ये एडवांस में <coughs> सॉरी एडवांस में दी गई हो तो ये लाइबिलिटी होती है, तो मैंने इसको लाइबिलिटी साइड में शो कर दिया, आप लोग देख पा रहे हो। इसके अलावा जो भी हमारे पास असेट्स में होगा, असेट्स में आप लोग देख पा रहे हो, असेट्स में हमारे पास इन्वेस्टमेंट थी, इन्वेस्टमेंट थर्टी थाउजेंड थी तो मैंने ले लिया इन्वेस्टमेंट थर्टी थाउजेंड। इसके अलावा हमारे पास सेल ऑफ फर्नीचर था, ये नहीं आएगा, क्यों नहीं आएगा, क्योंकि इसको बेच दिया गया है। तो टू थाउजेंड नाइन में तो ये ख़त्म हो गया, जब टू थाउजेंड नाइन में इसकी वैल्यू बची ही नहीं है तो इसको क्यों लें। इसके अलावा बात करते हैं जो यहाँ पे आएगा बाईसाइकिल आएगा क्योंकि असेट्स है, गवर्नमेंट बॉन्ड बॉन्ड आएगा, ये भी असेट्स है। इसके अलावा कैश आएगा, बैंक आएगा, ये भी असेट्स है। तो आप लोग देख पा रहे हो इन्वेस्टमेंट मैंने ले लिया, बाईसाइकिल मैंने ले लिया, गवर्नमेंट बॉन्ड ले लिया, कैश मैंने ले लिया, बैंक मैंने ले लिया। तो इन सब की बैलेंसिंग की तो आप लोग देख पा रहे हो। तो असेट्स और लाइबिलिटी का जो बैलेंस रहेगा वो इक्वल रहेगा तीस हज़ार नौ सौ पचहत्तर, तीस हज़ार नौ सौ पचहत्तर। तो इस तरह से हमारा ये क्वेश्चन नंबर नाइन्थ जो होता है कंप्लीट होता है। तो मिलते हैं कल नए टॉपिक के साथ। जाने से पहले मैं आप लोग चाहूँगा कि आप लोग मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।